वरात्री पर आदिशक्ति को प्रसंद करने के लिए भक्तों के द्वारा उनकी खूब पूजा अर्चना की जा रही है। सुबह शाम देवी मंदिरों में श्रधालूओं की भी उमड रही है। ऐसे ही सागर शहर के प्रसिद्ध और प्राचीन बाग्राज मंदिर में भी आस्था का सैलाब दिखाई दे रहा है। 300 साल पुरानी मंदिर में हर सिध्धी माई विराजमान हैं, जिनके दर्शन करने के लिए दूर-दूर से श्रधालू पहुँचते हैं। कहा जाता है कि प्राचीन समय में इस इलाके में बागों का राज हुआ करता था और बाग प्रतिदिन माता के दर्शन करने के लिए आते थे। इसलिए इस मंदिर और इस इलाके का नाम बागराज के नाम से जाना जाता है, डॉट इस मंदिर को लेकर अलग-अलग किवदंतिया भी सुनने को मिलती हैं। मंदिर की पुजारी बताते हैं कि रानी में जो हजारों साल पुराना मंदिर हैं, वहां से माता चल कर आ रही थी रास्ते में उन्हें चरवाहा मिला जिसने उसे कन्या से पूछा की कहा जाना है, तो उन्होंने कहा कि इसी दिशा में आगे बढ़ाना है। तब चरवाहा उसे कन्या को अपने कंधे पर बिठा कर आगे बढ़ा मंदिर वाली जगह पर आकर वह कन्या प्रतिमा के रूप में बदल गई। तब से ही यहां पर माता विराजमान है और अब सभी लोगों की मनोकामनाएं पूर्ण करती हैं। वहीं इसके अलावा यहां पर एक अजगर दादा की किवदनती भी हैं। और इसके साख्ष भी मिल जाते हैं, इनकी विशालता इतनी है कि कभी भी किसी ने अजगर को पूरा नहीं देखा है। पंद्रह से लेकर 20 फीट तक भी कई बार गुफा से बाहर निकल चुके हैं उनकी मोटाई भी 2-3 फीट तक बताई जाती है हालां की पिछले 10-15 साल से वह दिखाई नहीं दिये हैं स्थानिय लोगों को कहना है कि उनकी उम्रस ज्यादा होने की वजह से खिसकने में परेशानी होती है रंग बिरंगी रोशनी से जग्मगाता ये प्यारा दर्बार मा भवानी हरसिधी देवी बागराज मंदिर का है 300 साल से अधिक पुराने इस मंदिर का कुछ समय पहले पुनर निर्मान कराया गया है शारदिय नवरात्र पर्व पर बागराज मंदिर के शिखर से लेकर पूरे मंदिर और परिसर को बहुत करीने से सजाया गया है जिससे मंदिर की छटा बहुत ही आकर्शक और निराली है नवरात्र में यहां रोजाना भक्तों की भीड रही परंतु महाश्टमी और नवमी पर भक्तों की कतार लगी रही किमवदंती है कि कभी यहां शेर भी हरसिद्धी मा के दर्शन के लिए आता है